नमस्कार दर्शक भाइयों, <clears throat> लेकर आए हैं आज बिक्री के लिए एक टीलर जो कि बिल्कुल नया है और ये बिक्री के लिए है। इस टीलर की खासियत भी मैं आपको बताऊंगा और इसकी क्वालिटी भी बताऊंगा और इसका चलने में कैसा है ये भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो आप इसकी फिनिशिंग देखिए टीलर की, ये देखिए फिनिशिंग किस हिसाब से आई हुई है। कहीं पेंट में कोई ऐसा नहीं है कि कहीं ओग से बह जा, जैसे कहीं को पानी था जैसे पसीने की तरह से हो जा, पानी सा लिकड़ो जा पेंट में, ऐसा नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ है पेंट की क्वालिटी। पेंट हमने इस पर ओरिजिनल वाला करवाया है, तो सबसे बड़ी चीज़ तो आप क्वालिटी देख सकते हैं पेंट की। और दूसरी क्वालिटी आप देखिए, आपको कहीं इस पर वेल्ड नज़र नहीं आ रहा होगा टीलर पे, सारा टीलर फोल्डिंग है। और अब मैं आपको एक छोटी सी बात बता देता हूँ, टीलर 10 साल की गारंटी के साथ है। एक साल डेढ़ साल की दुनिया देता है, लेकिन 10 साल की गारंटी के साथ है टीलर। और इस पर हमने इधर ये रिफ्लेक्टर टेप लगवाई है ताकि जब रात बेरात चले तो अलग ही मज़ा आवे इसकी लुक का। ये हमने इसलिए इस पर लगवा दी। तो आप देख सकते हैं। अब मैं आपको इसकी खूबी बता दूं। सबसे बड़ी खूबी है जो इसमें आप ये नक्के देख रहे हैं, ये वाले, ये वाले, ये देखिए कितने हैवी लगे हुए हैं। और दूसरी चीज़, तीन तीन सपोर्ट हैं इसमें, तीन तीन बोल्ट हैं। एक ये रहा यहाँ पर, एक बीच में है, एक यहाँ है। तीन तीन बोल्टों पे इसका नक्का है। सभी कंपनी क्या काम करती हैं, ये जो हाइड्रोलिक है, इस हाइड्रोलिक को यहाँ या यहाँ, या तो यहाँ लगाएंगे या यहाँ बोल्ट पे कर देंगे। कुछ टाइम चलेंगी ये, दस बीस बीघे जुताई करेंगे, उसके बाद में इनके बोल्ट लूज होने शुरू हो जाएं। सबसे बड़ी खूबी, जितने भी इसमें बोल्ट लगे हुए हैं सारे ओरिजिनल लॉक बोल्ट लगे हुए हैं। सीधी सी भाषा में बता दूं, जिन्हें बोला जाता है कि इंग्लिश बोल्ट है, तो तो लॉक बोल्ट हैं बारीक चूड़ी वाले। सबसे बड़ी चीज़ आप देखिए, साइड की जो सपोर्ट है पाइप की है, और ये भी बोल्टों पे है। ये रे दो बोल्ट, ये रे, ये वाली सपोर्ट है बीच में, ये भी पाइपों पे है और बोल्टों पे है। ये देखिए दो सपोर्ट ये होगी इधर, और दो ही सपोर्ट फिर आपको इधर मिलेंगी, एक ये रही और एक ये रही। अभी मैं आपको बता देता हूँ हिच, ये रहा हिच इसमें।
ये हिच है, इमरजेंसी में आप टीलर लेके जा रहे हैं, अपना छोटा मोटा काम है, बुग्गी ट्रॉली लेके जानी है खेत पे को टीलर के साथ साथ ही तो लेके जा सकते हैं, दो चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, एक ही चक्कर में तुम्हारे काम हो जाएंगे। दूसरी चीज़, जो टाइन कसी हुई है, ये जो ये पत्ती है ये वाली, ये आपको इसमें कमानी की मिलेंगी, ये पत्तियां इसमें कमानी की हैं। दूसरी चीज़ आप देख सकते हैं इसको गुच्छा कितना हैवी लगा हुआ है, इतना हैवी गुच्छा आपको कोई सी भी कंपनी नहीं दे सकती। मैडे की सपोर्ट देखिए कितनी हैवी लगी हुई है, यहाँ मैडा रख दो तो पीछे को नहीं आओगा, मैडे की सपोर्ट होगी। ये बोल्ट पे भी है, लेकिन हमने इसमें क्या काम करा, साइडों में हल्का हल्का वेल्ड के टक्के भी लगवा दिए, ताकि कई बार क्या हो ये ऐसे ऐसे हो जाए, बोल्ट हल्का फुल्का लूज पड़ी जावे है गई वाला। और दूसरी चीज़ ये देखिए कुंदा कितना हैवी कुंदा मैडा डालने के लिए, ये कुंदा भी हमने इसमें अलग से लगवाया है। हिच आपको मैंने दिखाई दिया, ये इधर भी लगा हुआ है ऐसे ही कुंदा। अभी एक चीज़ और बताऊंगा मैं, आपने देखा होगा जो टीलर जब चलते हैं मोड़ पे घूमते हैं तो दोनों साइडों की टाइन जो होती हैं ये वाली, ये अंदर को बढ़ जा मोड़ पे मुड़ जा ये, तो उसका क्या कारण होता है, सपोर्ट। देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये मुड़ती नहीं क्योंकि ये कमानी के पट्टे में है कसी हुई। दूसरी बात, हमने इसमें साइड में से यहाँ पे वेल्ड करवा के और यहाँ पे बोल्ट में बहुत हैवी पत्ती इसमें हमने इधर भी लगवा दी है और हमने इसमें इधर भी लगवा दी, दोनों साइड में हैवी पत्ती लगवाई है हमने इसमें। तीसरी चीज़, कई बार क्या होता है ट्रैक्टर की ड्रॉबार पट्टी जो होती है, किसान भाई उसे खेत को लेकर जाना चाहते हैं कि भाई कुछ काम करना पड़ सकता है उससे इमरजेंसी के लिए, तो कहीं रखने की जगह नहीं मिलती, ना टीलर पे ना ट्रैक्टर पे। तो उसके लिए भी हमने इसमें एक यहाँ पे ये पिन वेल्ड करवाई है। यहाँ पे आप पत्ती को घाल लो और ऊपर से पिन लगा दो तो ड्रॉबार पट्टी आपकी कहीं नहीं जाएगी, इसमें ही रखी मिलेगी आपको। तो आपने ये देख ही लिया। अब मैं आपको इसे टीलों को एक बार पीछे से और दिखा दूं, आप खूब तरीके से देख लो, टैन ही इसकी गुम्मी नहीं मिलेंगी आपको, क्योंकि इसमें जो हैवी सपोर्ट हमने लगवा दी है। तीसरी बात, स्प्रिंग, स्प्रिंग आपको इसमें ओरिजिनल टाटा की स्प्रिंग मिलेंगी, टाटा स्टील की। स्प्रिंग की भी 10 साल की ही गारंटी है, खुल जा, लिकड़ के गिर जा या कुछ हो जा, सब कुछ आपको बिल पे लिखा हुआ मिलेगा इस पे, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं।
टीलर बिक्री के लिए है। लोकेशन की अगर इसकी बात की जाए तो लोकेशन है इसकी गांव पांचली खुर्द, बागपत रोड, मेरठ। रोहित भाई के यहाँ पे टीलर खड़ा हुआ है। जिस किसी भाई को आवश्यकता हो वो इनसे संपर्क कर सकता है। इनका मोबाइल नंबर है चौरासी पैंतालीस जीरो छः चवालीस चालीस और एक नंबर है छिहत्तर अट्ठारह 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 उनतीस। अभी मैं आपको बता देता हूँ, इसमें हमने हाइड्रोलिक में भी ऊपर दो सुराख लिए हैं, ये रहे, एक ये रहा, एक ये रहा, ये रहा, आप गौर से देख लो, नीचे भी है और ऊपर भी है। क्या होता है, जॉन डियर की जो हाइड्रोलिक चलती है ये ऊपर ही चलती है। तो इसमें हमने आपको बताया था कि टीलर की तरफ से तो ऊंची होनी चाहिए और ट्रैक्टर की तरफ से नीचे होनी चाहिए। तो जॉन डियर ट्रैक्टर जो है बिल्कुल सेंसिंग बढ़िया करके मारता है। जॉन डियर है हमारा तिरपन जीरो पाँच पचपन हॉर्स पावर की कैटेगरी का ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर पे चल रहा है। आप इसको लेकर तीस एच पी से और पचपन, पचास, साठ एच पी तक के किसी भी ट्रैक्टर पे चला सकते हैं, बिल्कुल लोड फ्री चलेगा। तो वीडियो आपको कैसी लगी है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जिस किसी भाई को टीलर की आवश्यकता हो वो ही संपर्क करें, अनावश्यक कोई फ़ोन ना करें। धन्यवाद।